Welcome to MK Vishwakarma special tech education. Friends, जो हमने 1000 MCQ की क्लास स्टार्ट किए थे, आज उसका सेशन 2 हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। यह 1000 MCQ आपके लिए सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे UP, RV, UNL, UP PCL, NCL यानी नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड और NSCL यानी नेशनल सीड कॉरपोरेशन लिमिटेड जैसे आगामी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चंस निमी पैटर्न पर आधारित हैं और आपको आपके एग्जाम पेपर में एज अ टीज ऐसे ही प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर से लिखे हुए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए और साथ ही बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। तो फ्रेंड्स, अब हम क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। हमारा 21वां नंबर का क्वेश्चन है कि name the part of file marked as X, यानी फाइल के एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम आपको बताना है। तो ये एक फाइल दी गई है हमें और उसे में एक भाग को एक्स से इंगित किया गया है, इंडिकेट किया गया है और उसका नाम आपको पूछा गया है। तो हमारा ऑप्शन ए है हील, ऑप्शन बी है टैंग, ऑप्शन सी है फेरुल, ऑप्शन डी है फाइल की लंबाई यानी फाइल लेंथ। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें इस एक्स से इंडिकेट भाग की, तो ये क्या है? फाइल का वह पतला और संकरा हिस्सा है जहां पर दांते नहीं कटे होते और ऐसे भाग को हम क्या कहते हैं? हील कहते हैं। इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी हील जो है करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है what is the use of a try square, यानी एक ट्राई स्क्वायर का उपयोग क्या है आपको बताना है। टू चेक राइट एंगल यानी समकोण की जांच करने के लिए, टू चेक एक्यूट एंगल यानी न्यून कोण की जांच करने के लिए, टू चेक ऑब्ट्यूज एंगल यानी अधिक कोण की जांच करने के लिए, टू चेक स्ट्रेट एंगल यानी सीधा कोण की जांच करने के लिए। तो फ्रेंड्स, एक ट्राई स्क्वायर का उपयोग आप क्यों करते हैं, यहाँ वही पूछा गया है। तो इसका सिंपली सा आंसर हो जाएगा कि टू चेक राइट एंगल यानी समकोण की जांच करने के लिए हम ट्राई स्क्वायर का उपयोग करते हैं। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है which marking media is poisonous, यानी कौन सा मार्किंग मीडिया जहरीला है। Option A white wash, option B Prussian blue, option C copper sulphate, option D cellulose lacquer. तो फ्रेंड्स, यहाँ पूछा गया है कि आपको कौन सा मार्किंग मीडिया जहरीला है बताना है। यहाँ पे चार प्रकार के मार्किंग मीडिया दिए गए हैं और उसमें से आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को हमने एज it is अपने पिछले वीडियो में जो है डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियो वॉच नहीं किया है तो आप हमारे वीडियो के राइट साइड पर जो आई बटन है उस पर क्लिक करके उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कॉपर सल्फेट, यानी जो 23वें नंबर का क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी कि जो कॉपर सल्फेट होता है वह मार्किंग मीडिया जहरीला होता है। तो फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि which part of universal surface gauge holds the scriber, यानी यूनिवर्सल सरफेस गेज का कौन सा हिस्सा स्क्राइबर को पकड़ता है, ये यहाँ पूछा गया है। हमें ऑप्शन में दिया गया है option A snug, option B guide pin. तो यहाँ हमारा जो ऑप्शन ए है यही करेक्ट हो जाएगा कि जो हमारा यूनिवर्सल सरफेस गेज है उसमें पकड़ने के लिए, स्क्राइबर को पकड़ने के लिए जो है कौन सा यूज़ करते हैं, स्नग का हम यूज़ करते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन हो जाएगा कि what is the name of the vice, यानी इस वाइस का हमें नाम बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हैंड वाइस हो जाएगा। एक्चुअल में यहाँ एक आपको वाइस दिखाई गई है और इस वाइस का यूज़ हम छोटे छोटे कार्यों को पकड़कर जो है वर्कपीस, छोटे छोटे वर्कपीस को इसमें पकड़ा जाता है और वर्क किया जाता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, हैंड वाइज कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, A new hacksaw blade after a few stroke becomes loose because of, यानी कुछ स्ट्रोक के बाद एक नया हेक्सा ब्लेड ढीला हो जाता है जिसकी क्या वजह है। ऑप्शन ए कह रहा है स्ट्रेचिंग ऑफ ब्लेड, यानी ब्लेड का खिंच जाना। ऑप्शन बी कह रहा है wrong patch of the blade, यानी ब्लेड की गलत patch. Option C improper selection of saw sets, यानी सा सेट का गलत चयन। Option D nut thread being worn out, यानी नट के थ्रेड का घिस जाना। तो फ्रेंड्स यहाँ आपको पूछा गया है कि कुछ स्ट्रोक के बाद एक नया हेक्सा ब्लेड ढीला क्यों हो जाता है, आखिर उसकी वजह क्या है। तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है ए नंबर का, यानी स्ट्रेचिंग ऑफ ब्लेड, यानी ब्लेड जो है हमारी हल्की सी खिंच जाती है, इसकी वजह से ही कुछ स्ट्रोक के बाद एक नया हेक्सा ब्लेड ढीला हो जाता है। तो हमारा 26 नंबर का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है why breakage of teeth occur easily while sawing of thin walled work work pieces and the start of cut? यानी पहले कट और पतले वर्क पीस को काटते समय दांते बहुत आसानी से क्यों टूटते हैं? Option A, hand force is too big, यानी हाथ बल बहुत ज़्यादा होता है। Option B, cutting section is too short, यानी कटिंग सेक्शन बहुत छोटा होता है। Option C, coarse blade to be used, यानी मोटे ब्लेड का उपयोग किया जाता है। Option D, hand force acts only upon few teeth, यानी हाथ का बल केवल कुछ दांतों पर ही काम करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ हमें यही पूछा गया है कि पतले कट और पतले वर्क पीस को काटते समय जो दांते होते हैं वो बहुत आसानी से क्यों टूट जाते हैं? क्योंकि जब हम हेक्सा ब्लेड से कटिंग करते हैं तो हमारे हाथ का जो प्रेशर होता है, फोर्स होता है, वो केवल क्या होता है, कुछ ही दांतों पर काम करता है। यानी हमें ऑप्शन नंबर डी जो दिया गया है यहाँ करेक्ट हो जाएगा कि हाथ का बल केवल कुछ दांतों पर काम करता है, इसलिए पतले कट और पतले वर्क पीस को काटते समय दांते बहुत आसानी से टूट जाते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, Which chisel used for squaring materials at the corners joints, यानी कॉर्नर और जॉइंट्स पर मटेरियल को चौकोर करने के लिए किस छेनी का उपयोग किया जाता है? तो आपको पूछा गया है कि कॉर्नर और जॉइंट्स पर जब कभी आपको मटेरियल को चौकोर करना हो तो आप किस छेनी का उपयोग करेंगे। ऑप्शन दिए गए हैं flat chisel, cross cut chisel, diamond point chisel और हाफ राउंड नॉच चीजल। तो फ्रेंड्स 28वें नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डायमंड पॉइंट चीजल हो जाएगा। यानी जब कभी हमें कॉर्नर और जॉइंट्स पर मटेरियल को चौकोर करना होता है तो हम जो है डायमंड पॉइंट चीजल का यूज़ करते हैं। इसका 28वें नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि name the part of a hammer marked as X, यानी एक्स के रूप में चिन्हित हथौड़े के भाग का नाम आपको बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ क्या है, हमें एक हैमर दिया गया है और इस भाग को एक्स से इंडिकेट किया गया है, उसका नाम आपको जो है बताना है। तो यहाँ हमें ऑप्शन क्या क्या दिए गए हैं, फेस, पीन, चीक और आई होल। तो जो एक्स के रूप में इंडिकेट भाग है इसको हम क्या कहते हैं, बेसिकली इसको हम चीक कहते हैं। और चीक किसी हैमर का जो वह हिस्सा होता है जिस पर वज़न जो है अंकित होता है, यानी इस पर जो है वेट लिखा होता है, वेट लिखा होता है।
और ये जो भाग है सॉफ्ट छोड़ दिया जाता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, चीक कहते हैं। तो हमारे 29वें नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चीक हो जाएगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि which angle is represented by the symbol G on the cutting angle. काटने वाले छेनी पर प्रतीक गैमा द्वारा किस कोण को दर्शाया जाता है। तो फ्रेंड्स इसमें क्या दिया गया है, एक चीजल दी गई है और आपको इसमें सभी एंगल्स को दर्शाया गया है। एक ये एंगल यानी क्लियरेंस एंगल, एक ये एंगल जो है यहाँ से आपको पॉइंट एंगल दिखाई दे रहा है बीच वाला, प्लस आपको ये जो है रेक एंगल दिखाई दे रहा है। तो आपको यहाँ गैमा के बारे में पूछा है, अल्फा बीटा गैमा यानी जो गैमा है आपका, इसके बारे में पूछा है। तो हमने ये क्वेश्चन भी क्या है पिछले वीडियो में एज अ टीज इसको सॉल्व किया है और इसकी सारी डिटेल उसमें बताई हुई है। आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो रैक एंगल हो जाएगा, यानी 30वें नंबर क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, रैक एंगल हो जाएगा। अभी हम अगले क्वेश्चन की अगर बात करें 31वें नंबर क्वेश्चन की, तो 31वां नंबर है name the property of metal which can be drawn into wire without rupture, यानी धातु की उस गुण का नाम आपको बताना है जिसमें वह बिना टूटे तार में खींचा जा सकता है। ऑप्शन ए आपको दिया गया है ductility, option B tenacity, option C elasticity, option D malleability. तो आपको क्या पूछा गया है कि धातु के उस गुण का नाम बताइए जिसमें वह बिना टूटे तार में खींचा जा सकता है। तो फ्रेंड्स ये जो होता है डक्टिलिटी का गुण होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, धातु के खींचकर तार बनाए जाते हैं, उसे हम डक्टिलिटी कहते हैं। इसलिए हमारा ऑप्शन ए जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the spindle movement of one division of thimble with spindle thread of 0.5 mm? यानी थिम्बल के एक डिवीजन की स्पिंडल मूवमेंट क्या होगी जब स्पिंडल थ्रेड 0.5 mm पिच का है। तो आपको ऑप्शन दिया गया है 0.01 mm, ऑप्शन बी दिया गया 0.10 mm, ऑप्शन सी दिया गया है 1 mm और ऑप्शन डी दिया गया है 10 mm। तो फ्रेंड्स जब आपके थिम्बल के एक डिवीजन की स्पिंडल मूवमेंट को यहाँ पूछा गया है और यहाँ बताया गया है कि जब स्पिंडल थ्रेड आधे mm की है यानी 0.5 mm पिच की है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी एक डिवीजन की स्पिंडल मूवमेंट कितनी हो जाएगी थिम्बल की, 0.01 mm। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the reading of a vernier caliper. इस वर्नियर कैलिपर की रीडिंग आपको यहाँ पूछी गई है, तो आपको यहाँ रीडिंग बताना है कि ये कितनी है। तो हमें ऑप्शन दिया गया है 35.1 mm, option B 35.2 mm, option C 35.3 mm, option D जो है 35.4 mm यहाँ दिया गया है। तो फ्रेंड्स इसमें क्या करते हैं हम, वर्नियर स्केल और मेन स्केल की दी गई रेखाएं जो होती हैं उनको मैच करते हैं, और जब हम मैच करते हैं तो वही उसकी क्या होती है, रीडिंग होती है। तो इसमें हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 35.4 हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what is the reading of vernier bevel protractor. इस वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की रीडिंग क्या है? आपको यहाँ वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की रीडिंग पूछ ली गई है। ऑप्शन ए में दिया गया है 18 degree 50 minute, option B 41 degree 50 minute, option C 50 degree 50 minute, option D 58 degree 50 minute. तो फ्रेंड्स एक वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर आपको यहाँ दिया गया है और आपको यहाँ रीडिंग पूछी गई है, तो यहाँ जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 34 नंबर क्वेश्चन का बी, यानी 41 डिग्री जो है 50 मिनट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि 41 डिग्री 50 मिनट में ये क्या कर रहा है, रेखा को मैच कर रहा है। तो इसका हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला क्वेश्चन है what is the use of feeler gauge, यानी फीलर गेज का उपयोग क्या है। चेक the width यानी चौड़ाई की जांच करना, चेक the height यानी ऊंचाई की जांच करना, चेक the length यानी लंबाई की जांच करना, check the gap between the mating parts यानी मिलने वाले भागों के बीच की गैप की जांच करना। तो फ्रेंड्स हमारा 35वें नंबर में हमें फीलर गेज का क्या उपयोग है ये पूछा गया है। तो जब कभी हम दो मेटिंग पार्ट्स होते हैं, मिलने वाले पार्ट्स होते हैं, उनके बीच का अगर हमें कभी गैप चेक करना होता है तो हम फीलर गेज का यूज़ करते हैं। इसलिए इसका ऑप्शन जो है ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा कि मेटिंग पार्ट्स, जो मेटिंग पार्ट्स होते हैं उनके बीच का अंतराल चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, फीलर गेज का यूज़ करते हैं। इसलिए हमारा करेक्ट आंसर डी हो जाएगा 35वें नंबर क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन हमें दिया गया है कि read the measurement in the dial caliper. तो इस डायल कैलिपर की माप को आपको पढ़ने के लिए बोला गया है। तो फ्रेंड्स यही क्वेश्चन एज it is हमने बिल्कुल हमारे पिछले वीडियो में सारी डिटेल्स के साथ डिस्कस किया है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर वीडियो वॉच कर सकते हैं या फिर आई बटन पे क्लिक करके इस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर जो है 36वें नंबर का जो है डी हो जाएगा, यानी 26.2 mm हो जाएगा। अगर आपको ज़्यादा इसकी डिटेल्स पढ़नी है तो आप हमारे पिछले वीडियो को वॉच कर सकते हैं आई बटन पर क्लिक करके। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं हम क्या है कि what operation is carried out in a gang drilling machine, यानी एक गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या ऑपरेशन किया जाता है। Option A ideal operation, option B repeated operation of drilling यानी ड्रिलिंग का बार बार संचालन करना, option C continuous milling operation यानी निरंतर milling operation, option D successive operation of drilling यानी ड्रिलिंग का क्रमिक संचालन। तो हमारे जो 37वें नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप कि जब एक जो गैंग ड्रिलिंग मशीन होती है उसमें क्या क्या ऑपरेशन किया जाता है। तो सक्सेसिव ऑपरेशन ऑफ ड्रिलिंग यानी जो है उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सक्सेसिव ऑपरेशन ऑफ ड्रिलिंग यानी गैंग ड्रिलिंग मशीन में सक्सेसिव ऑपरेशन किया जाता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर डी है करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम कि which is an integral part of the stock in vernier bevel protector. तो आपको एक वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर दिया गया है और उसमें बताना है कि स्टॉक का एक अभिन्न हिस्सा कौन सा है। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये DRDO में भी आ चुका है, ISRO में भी आ चुका है और बहुत सारे एग्जाम में एज it is आपको ये क्वेश्चन जो है रिपीट मिलेगा, देखने को मिलेगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 38 नंबर क्वेश्चन का इसका डायल हो जाएगा कि बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर में स्टॉक का जो एक अभिन्न हिस्सा है वो क्या कहलाता है, डायल कहलाता है। तो फ्रेंड्स हम अगला क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि इस फाइल का नाम आपको बताना है। आपको फिर से एक फाइल का डायग्राम दे दिया गया है और अभी दूसरी जगह एक्स को इंडिकेट किया गया है और पूछा गया है कि आप इस फाइल का नाम हमें बताइए कि इस एक्स से चिन्हित भाग को आप क्या कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ फिर वही ऑप्शन दिए गए हैं, हील जो है हील दिया गया है, फिर ऑप्शन बी में एज they दिया गया, ऑप्शन सी जो है फेरुल दे दिया गया, ऑप्शन डी शोल्डर दिया गया है। तो हमारे 39 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी हमारे जो यहाँ फेरुल है ये करेक्ट हो जाएगा। ये क्या होता है, फेरुल हैंडल के, ये हैंडल के साथ लगता है, टैंक में लगने वाला हिस्सा होता है। और ये क्या होता है, जो हमारा हैंडल होता है वो बचाव रहित छल्ला इसको कहते हैं हम। ये क्या करता है, गैप को ख़त्म कर देता है और हैंडल को जो है चिटकने से बचाता है। तो यही इसका काम होता है, इसको हम फेरुल कहते हैं।
अगला क्वेश्चन हम देखते हैं कि which file is used to make the job close to the finishing size, यानी जॉब को फिनिश्ड साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है। Single cut file, curved cut file, second cut file, double cut file. मतलब आपको पूछा गया है कि जब कभी आपको जॉब को फिनिश्ड साइज के करीब लाना हो तो आप किस फाइल का यूज़ करेंगे। ऑप्शन नंबर 40वें क्वेश्चन का जो है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी सेकंड कट फाइल का यूज़ हम वहाँ करते हैं, है ना। सेकंड कट फाइल का यूज़ हम वहाँ करते हैं। यहाँ आपको ध्यान देना है कि जो कट और ग्रेड के आधार पे अलग अलग फाइल होती हैं, जैसे कट के आधार पे single cut, double cut, rasp cut, spiral cut, curved cut, ये सब कट के आधार पे आती हैं फ्रेंड्स। लेकिन आपको क्या होना है, यहाँ इस बात का ध्यान रखना है कि जो आपको सेकेंड कट फाइल दी गई है ये ग्रेड के आधार पे आती है। तो जब कभी हमको जॉब को फिनिश्ड साइज के करीब लाना होता है तो हम सेकंड कट फाइल का यूज़ करते हैं, यानी इसका ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए आशा करते हैं हम कि यूज़फुल और हेल्पफुल होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है और आप वाकई में एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वास्तव में आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट वीडियो है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को लाइक अभी भी नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही क्वेश्चंस का कलेक्शन हम आपको देते रहें।